Hello my YouTube family, मैं हूं अर्चना और Archana cooking vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड, आज हम ये जो रेसिपी बनाएंगे ये बनती तो हर घर में है, बट अलग अलग तरह से बनती है। तो काले चने की इस रेसिपी को बनाने के लिए हम लिए हैं अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और प्याज को कट करके इस आप इसे बारीक कट भी कर सकते हैं या फिर इस तरह से चॉपर में चॉप कर लीजिए। तो यहाँ पर मेरी दीदी हैं और वो चॉपर में चॉप कर रही हैं इसे इस तरीके से। ये रेसिपी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और संडे को तो हमारे घर में ये रेसिपी बनती ही बनती है। तो यहाँ पर हम कुकर लिए हैं, कुकर में तेल डाल दिए हैं और ये जो काला चना है इसे आपको रात भर भिगो करके रखना होगा या फिर पाँच से छः घंटा। तेल गरम हो जाएगा तो उसमें थोड़ा सा डाल दीजिएगा जीरा, और आज मेरे पास हींग नहीं था तो हींग नहीं पड़ा है, और हींग ज़रूर डालिएगा। और फिर जो हमने क्रश किया था वो सारी चीज़ों को कुकर में डाल करके फिर उसे भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनिएगा फ्रेंड। फिर इसमें हल्दी, नमक, थोड़ा सा मीट मसाला और थोड़ा सा छोला मसाला पड़ा है और थोड़ा घर का बना हुआ गरम मसाला पड़ेगा। नमक टेस्ट के हिसाब से डालिएगा और थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसे भूनेंगे। हल्दी भूल गई थी तो हल्दी भी बाद में पड़ा है। और इसे पानी डाल करके थोड़ा देर भून करके पानी डाल के एक सीटी लगा लीजिएगा। ज़्यादा सीटी नहीं लगाना होता है, नहीं तो चने जो है ना वो फट जाते हैं और एकदम से बॉयल बॉयल जैसे लगते हैं, उतना मज़े का टेस्ट नहीं लगता। तो इस तरह से बनाने से आपका चना मसाला बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। सो फ्रेंड, अगर आप मतलब मीट मसाला और छोले मसाले डालने से ना चने का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। Bye bye friend.